हलो दोस्तों, दोस्तों OnePlus Nord Series का एक और स्मार्टफोन Nord 2T इंडिया में लॉंच हो गया है और इसकी जो फर्स्ट सेल होगी वो आज होगी Amazon पे तो चलिए पहले देखते हैं इसकी Unboxing तो दोस्तों जैसे ही box को open करते हैं तो सबसे उपर रखा है आपका Silicon Case और इसी के साथ यहां पर आपको Sim Ejector Tool भी मिलता है साथ यह आपको यह ग्यान की किताब भी मिलती है और इसी के नीचे रखा है आपका OnePlus Nord 2T दोस्तों स्मार्टफोन के नीचे ही आपको 80W का SuperWook एडेप्टर देखने को मिलता है और इसी के साथ यहां आपको Type-C Data Cable भी मिल जाती है दोस्तों जो OnePlus Nord 2T का जो बेक पेनल है वो दिखने में सेम IQ Z6 Pro के जैसा है अगर LED Flash को छोड़ दें तो तो चलिए बात करते हैं इसी स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में तो यहां पर OnePlus ने MediaTek Diamond City 1300 चिपसेट का यूज किया है जो कि X6 Nanometer Technology से बना चिपसेट है और इसे के साथ यहां पर Mali G76 GPU भी लगा हुआ है और इसकी जो Maximum Clock Speed है वो है 3 GHz और अगर बात करें डिस्प्ले की तो दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले है वो सेम Node 2 वाली ही यूज की है यहां पर जो की है 6.43 इंच की Full HD Plus AMOLED डिस्प्ले जिसकी refresh rate है 90 Hz और इसक्रीन प्रोटेक्शन के लिए यहां पर Corning Gorilla Glass 5 का यूज किया गया है और यहां पर आपको बेक साइड में भी Corning Gorilla Glass 5 मिल जाता है और इसकी जो peak brightness है वो है 800 nits दोस्तों बात करें इसके camera setup की तो यहां पर आपको triple year camera setup देखने को मिलता है जांपे जो main camera है वो 50 megapixel का है जो कि है Sony IMX 766 sensor और जो second camera है वो 8 megapixel का ultra wide angle lens है और जो third camera है वो 2 megapixel का mono camera है तो दोस्तों camera setup भी बिल्कुल वही यूज किया है OnePlus ने जो node 2 में यूज किया था तो यहां पर camera setup में भी OnePlus ने कोई भी changes नहीं किया है दोस्तों अब बात करते हैं इसकी battery capacity की तो यहां पर आपको 4-4-500 image की battery देखने को मिलती है security के लिए आपको यहां पर under display fingerprint scanner देखने को मिलता है तो दोस्तों आपने देखा कि यहां पर जो node 2T के feature है वो लगबग same है node 2 के except इसका processor तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके price की तो node 2T का जो base variant है 8GB RAM 128GB storage उसकी price है 28,999 रूपीज और जो 12GB RAM 256GB storage variant है अगर आपके पास पहले से ही OnePlus node 2 है तो यहां पर node 2T लेने का कोई sense बनता नहीं है बागी क्या सोचते हैं आप इसी smartphone के बारे में comment करके जरूर बताएं अगर आप चैनल पे पहली बाहर आएं तो प्लीज दोस्तों चैनल को subscribe जरूर करें और वीडियो को like और share करें मिलते हैं अगले वीडियो में बाई